नमस्कार, मैं दीपाली, आप सभी का स्वागत दीपाली एस्ट्रो में करती हूँ और देखते हैं आज का दिन यानी कि 19 फरवरी 2022 कैसा जाने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि वालों के साथ। मेष राशि वालों, अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो सामान्यतः जैसी परिस्थिति चल रही है चलने देना है, कुछ खास उतार चढ़ाव के बारे में नहीं सोचना है। Professionally you are doing a good job. वहाँ पर नए साल की शुरुआत होने से काफ़ी ज़्यादा क्लैरिटी आपको मिली है करियर पॉइंट ऑफ व्यू से। आगे की अगर आप प्लानिंग भी करना चाहते हैं तो आज का दिन सर्वोत्तम माना जाएगा। ख़ास तौर पर अगर आप महीने की प्लानिंग करें या मंथ बाय मंथ अगर प्लानिंग लेकर चलें तो परिस्थितियां आपके फेवर में आ सकती हैं। कुल मिला के सब तरफ से पॉजिटिविटी बनी रहेगी, मन शांत रहेगा। नए प्रोजेक्ट्स, नई परिस्थिति की तरफ आप पॉजिटिव होकर आगे बढ़ सकते हैं। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। वृषभ राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं सता सकती हैं, खासतौर पर सेकेंड हाफ के दौरान, तो वहाँ पर आपको थोड़ा सा ध्यान बरतने की ज़रूरत है। नकारात्मक ऊर्जा, नकारात्मक परिस्थिति या नकारात्मक थॉट प्रोसेस को आपको अपने आप से दूर रखना है। ऐसी सिचुएशन, परिस्थिति जहाँ पर आपको लगता है कि आप स्ट्रेस्ड आउट हो सकते हैं, कार्यक्षेत्र में कॉन्फ्लिक्टिंग सिचुएशंस अराइज हो सकती हैं, तो अपने आप को इमीडिएटली डिटैच करने की कोशिश करें। कार्यक्षेत्र के संदर्भ में नई नौकरी का प्रस्ताव, सुझाव, इंफॉर्मेशन, परिस्थिति आपके सामने आ सकती है। अगर आप उसे ग्रहण करेंगे, सोचेंगे, समझेंगे और आगे बढ़ेंगे तो आपको पॉजिटिविटी देखने को मिल सकती है। बात करते हैं मिथुन राशि वालों के लिए। स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं मिथुन राशि वालों आपके लिए अब कंट्रोल में आती हुई नजर आएंगी। मन आपका शांत रहेगा, परिस्थितियां आपके फेवर में रहेंगी। लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव भी अब साझा होता हुआ नजर आएगा। खासतौर पे अगर कोई लीगल बाधा चल रही है तो वहां पर भी आपको पॉजिटिविटी या फैसला आपके फेवर में होता हुआ या नेगोशिएट करने की परिस्थिति में अब आप अपने आप को आते हुए देखेंगे। साथ ही साथ लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल कामकाज के संदर्भ में भी इंडिकेटेड है, तो वहां पर आपको सावधानी बरतने की ज़रूरत है। लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव अब आपके लिए फेवरेबल होता हुआ नजर आएगा। परिवार में एकता बढ़ेगी, आपका मान सम्मान भी बढ़ता हुआ नजर आएगा। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। कर्क राशि वालों, अगर आज की मैं ओवरऑल सिचुएशन देखूं, स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं आपको फर्स्ट हाफ के दौरान सता सकती हैं। खास तौर पे सर्दी जुकाम या पेट में या कोई दिक्कत हो सकती है, तो आपको खान पान पे नियंत्रण रखना है। छोटी मोटी चीज़ों को आपको टेकन फॉर लाइटली या ग्रांटेड वाली सिचुएशन में नहीं जाना है। आपको अगर थोड़ी सी भी अनियमितता अपने स्वास्थ्य में लगती है तो आपको स्वास्थ्य संबंधी चिंताओं को टैक्टफुली हैंडल करना चाहिए और किसी डॉक्टर से टाइमली आपको परामर्श लेना चाहिए। साथ ही साथ आज के दिन खान पान का विशेष ध्यान भी रखना है। कामकाज में थोड़ा सा टायरिंग हो सकता है, सेकंड हाफ के दौरान आपको थोड़ा सा मोनोटनस लग सकता है, तो अपने आप को दिन की शुरुआत में ऑर्गेनाइज करने की ज़रूरत बन सकती है। बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए। प्रॉपर्टी संबंधित मैटर्स में आपको कहीं ना कहीं प्रॉफिटेबिलिटी देखने को मिल सकती है। मन आपका शांत रहेगा। आपके लिए परिस्थितियां आर्थिक रूप से और ज़्यादा प्रबलतम रूप लेकर आ सकती हैं। जो लोग वाहन खरीदने के इच्छुक थे या प्रॉपर्टी में निवेश करने के इच्छुक थे या बेहतर डील की वेट कर रहे थे, वो परिस्थिति अब उनके लिए अनुकूल होती हुई नजर आएगी। कहीं ना कहीं जो लोग शेयर ट्रेडिंग में भी अपना लक अपना आजमाना चाह रहे थे, वो परिस्थितियाँ भी उनके लिए कहीं ना कहीं प्रॉफिटेबल वेंचर्स या प्रॉफिटेबल सिचुएशंस लेकर आ रही हैं। मल्टीपल इनकम रिसोर्सेज पे भी अब आप काम करना शुरू कर सकते हैं या सोच सकते हैं। बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। कन्या राशि वालों, मन आपका शांत रहेगा, परिस्थितियां फेवर में रहेंगी, अपने लिए अच्छी परिस्थितियां, अच्छी सिचुएशन, अच्छी सिनेरियो को आप एकत्रित कर पाएंगे, अपने लिए आप आगे की तरफ सुचारू रूप से प्लानिंग कर पाएंगे। आज का दिन सर्वोत्तम माना जाएगा। इमोशनली काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग रहेंगे, रिलेशनशिप में भी क्लैरिटी रहेगी, कम्युनिकेशन भी आपका स्ट्रांग रहेगा। कुल मिला के आज का दिन सामान्यतः जाएगा। ऑर्गेनाइज रहिए, डिसिप्लिन रहिए और आगे की तरफ की आप प्लानिंग आज के दिन कर सकते हैं। आज के दिन आपको अपने स्वास्थ्य के प्रति भी थोड़ा सा सचेत रहने की ज़रूरत है। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। तुला राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए सर्वोत्तम माना जाएगा। उन सभी तथ्यों को, फैक्ट्स को, मैटर को सामने रखते हुए आगे बढ़िए जहां पर पिछले साल वो, वो जब आप उस मैटर को सॉल्व करने की कोशिश कर रहे थे तो कहीं ना कहीं कोई ब्लॉकेज या समस्या आ रही थी। अब इस साल वो परिस्थिति अनुकूल होती हुई नजर आएगी। मन आपका शांत रहेगा, लोग आपके काम की तारीफ करते हुए नजर आएंगे, कार्यक्षेत्र में स्थिरता बनी रहेगी, पराक्रम में वृद्धि रहेगी, लोग आपके सूझबूझ की एक उसकी तारीफ भी करते हुए नजर आएंगे। एक कोई ना कोई दिशा, महत्वपूर्ण परिस्थिति, महत्वपूर्ण सिचुएशन, अवस्था, इंफॉर्मेशन आज के दिन आपको मिल सकती है जो आपको आर्थिक रूप से और ज़्यादा सबल या सक्षम बनाकर जा सकती है। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। वृश्चिक राशि वालों, सामान्यतः जाएगा आज का दिन, कुछ खास उतार चढ़ाव नहीं देखने को मिलेगा। स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं आपके लिए अब ठीक होती हुई नजर आएंगी। परिवार में अगर कोई स्वास्थ्य संबंधी चिंता चल रही थी किसी वृद्धतम सदस्य को लेकर तो वो परिस्थिति भी अब आप ठीक होगी। मन आपका शांत रहेगा, रिलेशनशिप में क्लैरिटी, कम्युनिकेशन बना रहेगा, परिस्थितियां अनुकूल रहेंगी, लोग आपके काम की तारीफ करेंगे, सब तरह से सर्वोत्तम परिस्थिति बनी रहेगी आपके लिए। सुचारू ढंग से आगे बढ़िए, ऑर्गेनाइज रहिए, डिसिप्लिन रहिए, कहीं ना कहीं चीज़ों को ऑर्गेनाइज करके चलेंगे तो आपके लिए सिचुएशंस और सा, सामने से अच्छी अपॉर्चुनिटी या अवसर लेकर आ सकती हैं। बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। सामान्यतः धनु राशि वालों, आज का दिन आपका जाएगा, कुछ खास आपको उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिलेगा। सेकेंड हाफ के दौरान कोई महत्वपूर्ण परिस्थिति, कोई महत्वपूर्ण अवस्था, सिचुएशन, सिनेरियो आ सकता है जो आपकी आर्थिक रूप से परिस्थिति को और ज़्यादा मजबूत कर सकता है। नई अपॉर्चुनिटी, नए अवसर भी आपको देखने को मिल सकते हैं। किसी ऐसे व्यक्ति विशेष से भी आपकी मुलाकात हो सकती है जो लॉन्ग टर्म में आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फाइनेंशियली प्रॉफिटेबल वेंचर्स या कुछ प्रोजेक्ट्स या कुछ टाइप्स लेकर आ सकता है। साथ ही साथ नौकरी चेंज करने के जो लोग इच्छुक हैं उनके सामने अच्छी परिस्थिति, बेहतर सैलरी और बेहतर प्रोफाइल सामने आ सकती है। कार्यक्षेत्र में विस्तार, निजी बिजनेस अगर है तो उसमें भी व्यापार के विस्तार के ऑप्शंस भी आज के दिन आपको देखने को मिल सकते हैं। बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं मकर राशि वालों आज के दिन आपको सता सकती हैं। स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखना है। आज के दिन आपके अगर आप किसी प्रॉफिट्स प्रॉफिटेबल वेंचर में आपने इन्वेस्टमेंट किया था तो वहां से आपको रिटर्न्स देखने को मिल सकते हैं। मन आपका शांत रहेगा। लॉन्ग टर्म पार्टनरशिप्स आपकी आगे बढ़ सकती हैं। फाइनेंशियली आप कहीं इन्वेस्टमेंट करते हुए नजर आ सकते हैं। बिजनेस को और बढ़ाने के लिए कोई आपके पास इंफॉर्मेशन आ सकती है, उसको अगर आप समझेंगे उसको रिव्यू करेंगे तो आपकी पॉजिटिविटी और सिचुएशन में आती हुई नजर आएगी। परिवार में सिचुएशन सही रहेंगी, मन आपका शांत रहेगा, लोग आपके काम की तारीफ करते हुए भी सामाजिक रूप से देखे जाएंगे। बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। कुंभ राशि वालों, आज के दिन आपके लिए एक सर्वोत्तम परिस्थिति लेकर आ सकता है। सामान्यता रहेगी, सर्वोत्तम परिस्थिति रहेगी, परिस्थिति रहेगी। परिवार में भी परिस्थितियां अनुकूल रहेंगी, मन भी शांत रहेगा, अपने ऊपर आ, काम आ, अपने ऊपर काम भी कर पाएंगे, टाइम भी निकाल पाएंगे, अपनी परिस्थितियों का महत्वपूर्ण तरीके से आकलन भी कर पाएंगे। कहीं ना कहीं जो पिछले साल आपसे चीज़ें छूट रही थी, जहां पर आप सोच रहे थे बैलेंस बने, अब संतुलन अब इस साल बनता हुआ नजर आएगा। कुल मिला के नई ऊर्जा के साथ आप आगे बढ़ते हुए नजर आएंगे। काबिल तारीफ है कि आप अपने लिए इतना अच्छी परिस्थिति आपने अपने लिए ली है। इसी तरह से निरंतर प्रयासरत रहिए, आगे बढ़ते चलिए, आपको अपनी चीज़ों में, परिस्थितियों में पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। मीन राशि वालों, आज का दिन आपके लिए समानता जाएगा, कुछ खास आपको देखने को नहीं मिलेगा। जैसे चीज़ें चल रही हैं वैसे ही चलाते रहिए। रिलेशनशिप पे भी समानता ही परिस्थिति रहेगी। ऑन एंड ऑफ सिचुएशंस थोड़ी सी आपके लिए आपका मूड स्विंग्स हो सकते हैं, लेकिन उससे कोई ओवरऑल परिस्थिति में कोई नेगेटिव मूवमेंट या सिचुएशन नहीं है। तो कुल मिला के आज का दिन आपके लिए नई योजनाओं को आगे लाकर आकलन करने का या बेहतर परिस्थिति कैसे बनाई जाए, इस पर अगर आप योजना बनाना चाहते हैं तो सर्वोत्तम माना जाएगा। लोग आपके काम की तारीफ भी करेंगे, पॉजिटिविटी सब तरफ से आपको देखने को मिलेगी, सब तरफ से आपको सपोर्ट भी मिलेगा, चाहे सामाजिक कहें चाहे परिवार का कहें। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, मैं कल फिर हाजिर होंगी। नमस्कार।